दोस्तों 2024 के लिए mains Answer Writing सीखने में अब तक हमने सीखा है कैसे क्वेश्चन को समझें, क्या कीवर्ड होता है, main theme, secondary theme, keyword इस वीडियो में हमने एक्सप्लेन किया था। फिर जो कीवर्ड्स हैं कि डिस्कस how far, ये सारे कीवर्ड्स का क्या मतलब होता है। उसके बाद हमने, अ, 2023 के पेपर्स डिस्कस किए हैं, 3 लेक्चर में 9 क्वेश्चंस अभी तक हम देख चुके हैं जी एस वन के। फिर एसेज हमने डिस्कस किए। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चंस हैं उन पर आते हैं, चाइल्ड कडलिंग और आगे के 2 क्वेश्चंस हम देखेंगे। इस, अ, लेक्चर में आप बेसिकली ये देखोगे कि जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं उनको और हम कैसे इंप्रूव करें, प्लस, अ, जो ऑप्शनल के कुछ 4-5 सालों के पी वाई क्यूज़ हैं वो क्यों इंपॉर्टेंट है। जैसे अभी हम ये क्वेश्चन डिस्कस करेंगे कि main features of Vedic society and religion क्या है, उसमें से कुछ फीचर आज भी प्रिवलेंट हैं, क्या आप ऐसा सोचते हो बता दो। तो हिस्ट्री ऑप्शनल में रिसेंटली 2020 में ही ये क्वेश्चन पूछा है, नेचर ऑफ रिलीजन। इसका मतलब वैदिक रिलीजन पर बात हो रही है और इस लेवल पे हो रही है कि उससे हिस्ट्री ऑप्शनल में क्वेश्चन पूछ लिया, राइट। सेम वे में जीएस में अगर आप क्वेश्चंस देखो तो इस तरह से कंटिन्यूएशन के कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे हैं। सिमिलरली जो इसके अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, सल्तनत पीरियड में टेक्नोलॉजी में क्या चेंजेस हुए थे, राइट, और उन्होंने इंडिया को कैसे अफेक्ट किया। तो टेक्नोलॉजी, सल्तनत टेक्नोलॉजी पे 2018 में क्वेश्चन पूछा, 2014 में भी क्वेश्चन पूछा, यहाँ पर टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी पूछा, यहाँ आर्किटेक्चर टेक्नोलॉजी पूछा, लेकिन इसका मतलब क्या है कि टेक्नोलॉजी में बात हो रही है हिस्ट्री में। सिमिलरली कल जो हमने, अ, क्वेश्चन देखा था कि मैरिज वाला, ये तो सिमिलर क्वेश्चन बिल्कुल, इनफैक्ट कीवर्ड भी आप देखो, मैरिज एज सेक्रेमेंट, ये 2012 का क्वेश्चन सोशियो से उठा लिया एंड ये marriage continue to be sacred in Indian society. इस तरह से हमने क्वेश्चंस देखे। इसके पहले के भी हमने कुछ क्वेश्चंस देखे थे, राइट, जैसे क्लाइमेट चेंज के ये कुछ मॉडिफाइड क्वेश्चन है इस तरह के, और आगे भी हम देखेंगे, राइट, इस तरह के क्वेश्चंस कम्युनलिज्म पे सोशियो ऑप्शनल में पूछ लिया। तो इन क्वेश्चंस को मैं ये तो बिल्कुल नहीं कहूँगा कि आप ऑप्शनल के 30-40 साल के क्वेश्चंस कर जाओगे, पिछले 5 साल 6 साल 10 साल के क्वेश्चन पेपर देख जाओ, आपको ये पता चल जाएगा कौन सी इंपॉर्टेंट थीम्स हैं जो उस ऑप्शनल में रेलेवेंट है। जैसे जी एस वन में 3 ही ऑप्शनल है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी एंड सोशियो, तो ये पेपर तो आप देख ही सकते हो ना, अपनी थीम में अपने नोट्स में इंटीग्रेट कर लो कि ठीक है सल्तनत पीरियड पे क्वेश्चन पूछ रहा है मैं मार्क कर लेता हूँ, वैदिक सोसाइटी रिलीजन पे पूछ रहा है मैं मार्क कर लेता हूँ। 10-15 मिनट की एक्सरसाइज है एक क्वेश्चन पेपर के लिए, राइट, किया जा सकता है पूरे साल में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं, चाइल्ड कडलिंग मतलब बच्चों को दुलारना, वो आजकल रिप्लेस हो रहा है by mobile phone. Discuss its impact on socialisation of children. Although new question है, बट एक ऐसी चीज़ है जो आज के टाइम पे आप देख रहे हो, बच्चे पैदा होते बिल्कुल माँ बाप मोबाइल और टीवी के सामने बिठा देते हैं कि ठीक है बच्चा अब रो नहीं रहा, बहुत बढ़िया चीज़ है। तो उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स क्या आ रहे हैं उन पर हमें बात करनी है। तो इसके जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं क्या होंगे, इसमें अगर हम कीवर्ड की बात करें, इसको अगर हम डिकोड करें बिल्डिंग ब्लॉक, कीवर्ड तो डिस्कस है, ठीक है, इम्पैक्ट बताने आपको, किसके इम्पैक्ट, इस चीज़ के कि चाइल्ड कडलिंग जो रिप्लेस हो गई मोबाइल फ़ोन से, on what, socialisation of children. अगर आप देखो कि क्वेश्चन क्या है, डिस्कस इम्पैक्ट, ये बताना है आपको, या इम्पैक्ट ऑफ समथिंग, ये आपकी हुई ये आपकी प्राइमरी थीम है, child cuddling replaced by mobile phone, ये प्राइमरी थीम है, ये सेकेंडरी थीम है। और यहाँ पर डिस्कस कीवर्ड है, यहाँ पर कोई कीवर्ड हेल्पर आपको ऐसा दिखेगा नहीं, लेकिन मैंने एग्जाम्पल्स दे दिए कुछ, उनके हेल्प से आप बेटर समझा सकते हो। अब जो इस क्वेश्चन के बिल्डिंग ब्लॉक हैं, देखो आ, कुछ बिल्डिंग ब्लॉक्स हो सकते हैं, इंट्रो हो सकता है, इंपैक्ट आप बता दोगे क्या है, वे फॉरवर्ड, कंक्लूजन। ऐसे क्वेश्चंस में देखो दस नंबर का है, इंट्रो आप बहुत बड़ा नहीं दे सकते, रियल एग्जाम में आप इतना बड़ा इंट्रो नहीं दे पाओगे, ये सेवेंटी टू वर्ड्स हैं, राइट। एंड अगर वे फॉरवर्ड की मैं बात करूँ, आठ वे फॉरवर्ड में लिख रहा हूँ तो ये अपने आप में थर्टी सेवन वर्ड्स है, और इंट्रो कंक्लूजन, कंक्लूजन भी मैं ऐड कर लूँ तो ये अगेन फिफ्टी वर्ड्स हैं लगभग, तो डेफिनेटली इतना बड़ा आंसर तो नहीं लिख पाएंगे। मेजर पार्ट अगर आप देखो इस क्वेश्चन का स्ट्रक्चर, तो मेजर पार्ट तो इम्पैक्ट है, इसी पे नंबर मिलने हैं। बाकी क्वेश्चन ठीक है, आपने कैसा आंसर किया है वो एक अलग चीज़ है, इस तरह से है, राइट। तो आपको क्या फोकस करना है पहले ऐसे क्वेश्चंस में जहां आपको डाउट लगता है कि मैं रेशियो प्रोपोर्शन बराबर दे पाऊंगा इंट्रो कंक्लूजन वे फॉरवर्ड वगैरह में, तो वहाँ पर क्या करो, सबसे पहले थोड़ा सा स्पेस छोड़ दो क्वेश्चन के बाद, सीधे लिखना शुरू करो। हेडिंग कैसे बनाई है, heading impact of mobile phone on children अगर हम लिख देते हैं ना तो बहुत अलग हेडिंग हो जाएगी, बहुत अलग आंसर हो सकता है। तो ऑन चाइल्ड कडलिंग ट्राई करो कि ये जो impact on socialisation of children this, ये चीज़ आप लिखोगे ऑन चाइल्ड कडलिंग या फिर ऑन सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन, और बड़ी हेडिंग लिखनी है, बिल्कुल लिखते चले जाओ। अब देखो एक चीज़ है जो ऐसे क्वेश्चंस में आपको करनी चाहिए जहां हमने बता दिया, जैसे लास्ट लेक्चर में भी हमने देखा था कि ये तो हो रहा है, suicide among young women is increasing, ये हो रही है, तो ये हो रहा है और आपको एक्सप्लेन करना है क्यों। तो आप एक लाइन इंट्रोडक्शन में या कुछ भी इंट्रोडक्शन में ऐसा ज़रूर दो कि हाँ आपने जो कहा मुझे पता है कि ऐसा हो रहा है, कि हाँ ये डेटा है और वो डेटा कहता है कि ये चीज़ हो रही है, राइट। लेकिन जैसे अगर डू यू थिंक वाला पूछे तो वहाँ डेटा वेटा देने की ज़रूरत नहीं है इंट्रो में। अब जैसे इन्होंने कहा कि चाइल्ड कडलिंग आज की डेट में रिप्लेस हो रहा है मोबाइल फ़ोन से, तो ये सच्चाई है, तो आप इंट्रोडक्शन में बता सकते हो। ये ज़रूरी नहीं आप ऐसे पॉइंटर में लिखो, आप ऐसे बता सकते हो, इस तरह से लोग बना लेते हैं, आप ऐसे बना सकते हो, ट्राइंगल बेस पे बना सकते हो, जैसे ही बनाना है बना लो। कि आज की एज में जो traditional act of child cuddling है उसको कंपटीशन दिया जा रहा है मोबाइल फ़ोन से, उसकी वजह से कंसर्न है। किन किन चीज़ों में कंसर्न है, पहले तो मोबाइल फ़ोन ही बढ़ गए, दूसरा उनका इफेक्ट आया चाइल्ड कडलिंग पे, तीसरा कुछ उनके फैक्टर्स है। जैसे मोबाइल फ़ोन का राइज, मतलब एक्सेसिबिलिटी इंक्रीज हुई है बच्चों के लिए। पहले क्या था, लैंडलाइन थी, फिर विद टाइम घर में एक फ़ोन आया, फिर घर में दो फ़ोन आए, आज की डेट में पाँच लोग हैं तो हो सकता है दस फ़ोन हो। तो एक्सेसिबिलिटी फ़ोन्स की इंक्रीज़ हुई है। स्क्रीन टाइम स्टैटिस्टिक्स आप देखो, अगर आपने कोई ऐप इंस्टॉल किया हो तो आपको पता है कि स्क्रीन टाइम माँ बाप का ही बढ़ रहा है, तो बच्चों का तो खैर बढ़ ही जाएगा, ठीक है। वो अगेन वो यहाँ पर इस चीज़ से भी आपको पता चलता है पेरेंट्स कितना स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं। अब मदर खुद बैठ के इंस्टा पे स्टोरी डाल रही तो चिल्ड्रन पे तो फ़र्क पड़ेगा ही। Then effect on child cuddling, physical contacts reduce हो रहे हैं, इमोशनल डेवलपमेंट, अटैचमेंट इश्यूज है, सेम वे में आप फैक्टर्स की बात कर सकते हो। ये इंट्रोडक्शन है। इम्पैक्ट इम्पैक्ट बस आपको ये ध्यान रखने, चाहे पॉइंटर हेडिंग में, चाहे उसके एक्सप्लेनेशन में, चाहे उसके एग्जाम्पल में, आपको ये बताना है मोबाइल फ़ोन का चाइल्ड कडलिंग से या जो चिल्ड्रन है उनके सोशलाइजेशन पे क्या इम्पैक्ट पड़ा है। फिजिकल अटेंशन कम हुआ है, उसकी वजह से कुछ अपॉर्चुनिटीज़ जो फिजिकल अफेक्शन और कडलिंग के लिए हो सकती थी वो रिड्यूस हो गई, राइट। जैसे पेरेंट्स खुद ही अपने फ़ोन को प्रायोरिटाइज़ करते हैं, ना कि अपने बच्चों को बेड टाइम, सोने के टाइम पे। पहले कहानियाँ कथाएँ सुनाई जाती थी, अब वो नहीं होता है। इमोशनल डेवलपमेंट डिले हो गया, राइट, ये देखा गया, बहुत सारी स्टडीज़ हुई, फिजिकल कॉन्टैक्ट ही नहीं है, कडलिंग नहीं है, तो इमोशनल डेवलपमेंट लोगों में नहीं आ रहा है, बच्चों में नहीं आ रहा, तो एम्पैथी नहीं आ रहा, और सिक्योरिटी के एक इश्यूज़ आ रहे हैं, इनसिक्योरिटीज़ बच्चों में बढ़ रही है, कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो इम्पेयर होती हुई दिख रही है, क्योंकि एक्सेसिव फ़ोन यूजेज हैं। हो सकता है कि जो बच्चे हैं वो टेक्सटिंग पे ज़्यादा ध्यान दें, स्टिकर्स भेजने तो आ रहे हैं, इमोजी भेजने आ रहे हैं, but face to face conversations नहीं कर पा रहे। सिमिलर वे में आप बहुत सारे एग्जांपल्स दे सकते हो। एक ये टाइम था जब लोग कहते थे कि फैमिली में लोग बुलिंग के शिकार होते हैं, अभी तो साइबर बुलिंग आप पूरे ऑनलाइन रिस्क में एक्सपोज कर दे रहे हो अपने बच्चों को, ठीक है। देन इसके बाद सोने की साइकिल में डिस्टर्बेंस है, फिर आप वर्चुअल रिलेशनशिप पे डिपेंडेंसी दिखा रहे हो, तो आपके चैट पे तो फ्रेंड्स बन रहे हैं, बट रियल फ्रेंड्स कितने हैं यू डू नॉट नो, आपको नहीं पता बच्चों में क्या दे रहे हो। तो इस सब की वजह से बच्चों के सोशलाइजेशन पे इम्पैक्ट आ रहा है। जो प्राइमरी स्कूल ऑफ सोशलाइजेशन आपका होम है, पेरेंट्स हैं, फैमिली है, और secondary school of socialisation school है, दोनों पे इसका इफेक्ट पड़ा। ये आप बताओगे कुछ वे फॉरवर्ड्स आप इतने शॉर्ट में अगर लिख सकते हो, दो तीन चार जितने लिखने हो लिख दो, चलेगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या था कि वैदिक सोसाइटी एंड रिलीजन के मेन फीचर्स क्या हैं। पहला क्वेश्चन ये है, पंद्रह नंबर के लिए है। दूसरा, do you think some of the feature are still prevailing in Indian society. हमने क्या करना है, इंट्रो देना है, कंक्लूजन देना है, बीच में बॉडी पार्ट। बॉडी पार्ट में क्या है, देखो दो चीज़ें हैं, main feature of Vedic society और main feature of Vedic religion. क्या आप इन दोनों चीज़ों को अलग कर सकते हो? अगर आप इन दोनों चीज़ों को अलग कर सकते हो, वेल एंड गुड, आपके पास कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स ज़रूर आ जाएंगे। जो आप एक ही सब हेडिंग में तीन चार पॉइंट्स लिख देते, वो आपने दो सब हेडिंग में, हो सकता है चार चार पॉइंट लिखो, तीन तीन पॉइंट लिखो, बट आपने एग्जामिनर को क्लियरली बताया कि मुझे ज़्यादा नंबर दो, पंद्रह में से पाँच नंबर मुझे इस पे एसेस करो, पाँच नंबर रिलीजन पे एसेस करो, पाँच नंबर इस पे एसेस करो। एक और वे आउट हो सकती थी, जैसे हमने ऊपर डिस्कस किया था मैरिज वाले क्वेश्चन में कि हम बिल्कुल एक हार्ड कोर व्यू नहीं लेंगे कि हाँ कुछ वैल्यूज़ नहीं प्रिवेल कर रही हैं बट कुछ वैल्यूज़ प्रिवेल कर रही है, आपके ऊपर है। मैंने इसमें क्या व्यू लिया कि वैदिक सोसाइटी और रिलीजन एक्सप्लेन करने के बाद कि जो इंडियन सोसाइटी में वैदिक सोसाइटी के फीचर्स थे अभी भी प्रिवेल कर रहे हैं। तो आप ये देख लो वैदिक सोसाइटी के सोसाइटी के फीचर्स, नॉट रिलीजन. कुछ हो सकते हैं सेम हो, क्योंकि जो रिलीजन है वो अगर आप ब्रॉडली देखो तो सोसाइटी के अंडर ही आता है। सोसाइटी में कास्ट सिस्टम था, रिचुअल्स थे। अब कास्ट सिस्टम रिलीजन से भी रिलेटेड है, रिचुअल्स रिलीजन से भी रिलेटेड है, राइट। तो सोसाइटी में आप अलग से हेडिंग्स दे सकते हो। ओरल ट्रेडिशन चलते थे, ये तो ज़रूरी नहीं कि रिलीजन से रिलेटेड हो, पॉलिथिज्म ज़रूरी नहीं कि आपका रिलीजन से ही रिलेटेड हो, ठीक है। वर्ण सिस्टम, ये सब चीज़ें आपकी चलती थी। वैदिक सोसाइटी का आप अलग फीचर बताओगे एंड वैदिक रिलीजन के आपने अलग फीचर बताया कि कर्मा पे बिलीव करते थे, धर्म, धर्म मतलब वंस ड्यूटी, उस पर आप, अ, चलोगे, वेद और उपनिषद की टीचिंग्स हैं उन पर आप बात करोगे, योगा, मेडिटेशन, अहिंसा, ये चीज़ें। देन, अ, क्वेश्चन क्या पूछा था कि क्या वो आज भी कंटिन्यू है, तो मैंने कुछ सेवन पॉइंट्स यहाँ पे दिए। उससे पहले मैंने बताया क्वेश्चन में क्या था, डू यू थिंक, इन्होंने क्या कहा अ, कि क्या आप सोचते हैं, जब इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हमने क्या कहा था, जब भी ऐसे क्वेश्चंस हो do you agree disagree, clearly mention करो, आप बताओ एग्जामिनर को कि भैया मैं क्या सोचता हूँ, नहीं तो फिर, अ, क्लैरिटी कहाँ आई। आपको ये पता है कि हाँ मैंने कहा कि ठीक है भाई साहब मैं सोचता हूँ दिस कंटिन्यू टू इन्फ्लुएंस, इसका मतलब मैं एग्री करता हूँ। एग्जाम में जब ये करना, हम बोल्ड तो नहीं कर सकते ऐसे, एग्जाम में आप क्या करते हो उसमें अंडरलाइन कर देते हो या फिर सीधे लिखो यस आई थिंक, सिंपल। और ये बताओ कास्ट सिस्टम भी चल रहा है, रिचुअल्स भी चल रहा है, ओरल ट्रेडिशन, सब चीज़ें आज की डेट में चल रही है, राइट। अगर आपको इसका भी काउंटर व्यू लिखना है लिख सकते हो, however there are many changes कि कास्ट सिस्टम डाइल्यूट हुआ है, रिचुअल्स डाइल्यूट हुए, वो सब चीज़ें लिख सकते हो, आपकी चॉइस है। नंबर और टाइम आपको देखना है, पंद्रह नंबर के लिए क्वेश्चन है, बड़ा आंसर लिख सकते हो, बट टाइम भी आपको देखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन जो लोगों के लिए ईजी नहीं था, ऐसे क्वेश्चंस कैसे आप ईजी करोगे। अब ईजी क्वेश्चन जो नहीं हो सकते, तो फ्योर्ड वाला क्वेश्चन था, आता तो आता, नहीं आता तो नहीं आता। लेकिन अब ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन सल्तनत पीरियड में क्या टेक्नोलॉजिकल चेंजेस हुए, अगर आपको ऐसा क्वेश्चन एक नया एग्जाम में फेस करना पड़ जाए, आपको एग्जैक्ट आंसर नहीं पता, तो क्या करोगे। देखो, टेक्नोलॉजी कहाँ कहाँ चेंज हो सकती है। टेक्नोलॉजी की जब हम बात करते हैं, हम क्या करते हैं, साइंस टेक की हम बात करते हैं, बट ऐसा नहीं है। अगर आप हिस्ट्री पढ़ते हो तो हर एक चीज़ में टेक्नोलॉजी चेंज हो सकती है। स्टार्टिंग फ्रॉम जी एस वन से देख लो, जी एस वन में आर्किटेक्चर आता है, वहाँ पर आपकी टेक्नोलॉजी चेंज हुई होगी, और नहीं भी हुई ना, ठीक है। जब इन्होंने कहा कि कुछ मेजर टेक्नोलॉजिकल चेंजेस थे, मतलब कुछ ना कुछ तो हमेशा चेंज होते रहते हैं। आर्किटेक्चर टेक्नोलॉजी में चेंज आया, जी एस वन हो गया, ठीक है। हिस्ट्री, ज्योग्राफी में क्या है, इरिगेशन आएगा आपका, एग्रीकल्चर आएगी। तो देखो इस तरह से आपको G S one two three four सब में दिखेंगी चीज़ें। तो जी एस वन से मैंने ये उठा लिया, आर्किटेक्चर उठा लिया, जी एस वन से ही ज्योग्राफी से मैंने बाउली जो पानी का है वो उठा लिया, राइट। देन ज्योग्राफी में सबसे पहला टॉपिक क्या आता है, एस्ट्रोनॉमी, वहाँ से नेविगेशन टाइम कीपिंग के लिए कुछ हुआ। कारपेट वीविंग सोसाइटी से आ गया, ब्रास सोसाइटी से आ गया, कॉइनेज इकोनॉमी से आ गया, agriculture G S three economy, paper G S three economy, translation culture में हो गया, जी एस वन का टॉपिक हो गया, urban planning G S one society, fire arms internal security, road network, geography या इकोनॉमी, हॉस्पिटल। इस तरह से आप देखो हर एक चीज़ में टेक्नोलॉजी चेंज हुई। ये मैंने इतने सारे पॉइंट लिखे ताकि आप थोड़ा सा सोचो, ज़रूरी नहीं कि आपको एग्जैक्टली आंसर आता हो, सकता है इनमें हंड्रेड परसेंट कुछ ना भी हुआ हो। जैसे ट्रांसलेशन मूवमेंट था, उसकी वजह से क्या हुआ, साइंटिफिक नॉलेज आई, अर्बन प्लानिंग थी और बेटर हो गई, फायर आर्म्स थे और बेटर हुए। इनफैक्ट कुछ चीज़ें तो हम पढ़ते हैं, फायर आर्म्स पे तो प्री में भी क्वेश्चन पूछा है। कॉइनेज आपको पता होनी चाहिए, जो बिल्कुल हम पढ़ते ही पढ़ते हैं, आर्किटेक्चर वाला पढ़ते हैं, वो एक ये वाला जो आर्किटेक्चर स्टाइल है, नाम मैं मिस कर रहा हूँ, पता हो तो कमेंट में बता देना, ये चीज़ है। तो दो तीन चीज़ें तो हम पढ़ते ही हैं। इरिगेशन टेक्नोलॉजी वाला भी हमने पढ़ा। अब उसका इन्फ्लुएंस क्या होगा अगर हमने टेक्नोलॉजिकल चेंजेस को जीएस के हर एक सब्जेक्ट में तोड़ दिया तो फिर ठीक है। एग्रीकल्चर की हमने बात की थी तो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी बढ़ गई, कल्चर पे बात की थी कल्चर आपका बेटर हो गया, फ्यूज़न आपको दिखने लगा। इंटरनल सिक्योरिटी की बात की थी तो मिलिट्री बेटर हो गई, ट्रांसलेशन मदर से एजुकेशन की बात की थी उससे लिटरेसी बढ़ गई, एजुकेशन बढ़ी, अर्बन, बेटर अर्बन कल्चर की बात की थी अर्बनाइजेशन बढ़ गया, ट्रेड कॉइनेज की बात की थी उससे आपका ट्रेड बढ़ गया, रिलीजन की बात की रिलीजन हो गया। इस वे में हम चीज़ों को आंसर करते हैं। तो ये एक बेटर वे आउट है जब आप मेंस में क्वेश्चंस को अप्रोच करो। सो, ये प्लेलिस्ट आप ज़रूर फॉलो करते रहना, छोटी प्लेलिस्ट है, एक वीडियो में मैं ट्राई करता हूँ दो से तीन से चार वीडियोस सॉरी lectures क्वेश्चंस आ जाएँ। एंड uh, जो ये कोर्स है बेसिकली आपको synopsis IAS में यहाँ पर वेबसाइट में जाके स्पेशल कोर्सेज में कोर्सेज देखेंगे। एंड पी वाई क्यू के लिए दो कोर्सेज हैं, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। मेंस आंसर बिल्डिंग बहुत बड़ा गेम चेंजिंग कोर्स है ये आपके UPSC प्रिपरेशन के लिए। Thank you for watching, have a good day.